Hello dear student, welcome to your channel SWAMI VIVEKANANDA TECHNO TUTORIAL and myself doctor Rahul Kumar. So बच्चों, आशा करते हैं कि आप लोग सब ठीक होंगे और पढ़ाई भी मन से कर रहे होंगे। सो, बच्चों, आज जो हम लोगों की क्लास है वो केमिस्ट्री टेंथ क्लास की सेकंड नंबर चैप्टर शुरू करने वाले बच्चों। तो ये जो चैप्टर है बच्चों, ये बहुत ही हम लोगों को जो है कि इंटरेस्टिंग चैप्टर है। ऐसे तो सारे सारे चैप्टर ही इंटरेस्टिंग है, लेकिन बच्चों इसमें कुछ ज़्यादा ही हम लोग को मज़ा आने वाला है, क्योंकि इस चैप्टर में हम लोग जो है कि डेली लाइफ में जो ऑब्जर्वेशन करते हैं, डेली लाइफ में हम लोग जो खा रहे हैं, वही सब चीज़ के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। तो बच्चों ये जो चैप्टर है वो हम लोग का जो चैप्टर है वो है एसिड बेसेस एंड सॉल्ट्स, है ना। नाम से ही पता चल रहा है कि acid base and bases and salt. ऐसे भी तुम लोग जूनियर क्लासेस में जैसे सेवन और एट क्लास में भी कुछ ना कुछ एसिड्स के बारे में, बेस के बारे में कुछ बेसिक जानकारी तुम लोग पढ़े हो। लेकिन जो आज हम लोग जो टेंथ क्लास में हम लोग जो पढ़ेंगे इसमें डिटेल्स पढ़ेंगे, एसिड क्या है, बेस क्या है, सॉल्ट क्या है। सो बच्चों ये एसिड बेस एंड सॉल्ट, तो बच्चों इस चैप्टर में हम लोग एसिड और बेस के बारे में तो डिटेल्स पढ़ेंगे, फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज, एसिड और बेस को हम लोग कैसे पहचानेंगे, मतलब इंडिकेटर्स के बारे में पढ़ेंगे। एसिड और बेस का जो स्ट्रेंथ होगा बच्चों, कैसे हम लोग पावर, उसका पावर कितना पावर है, उसके लिए हम लोग पीएच स्केल पढ़ेंगे। और एसिड एंड बेस, उसके बाद जो है कि हम लोग बहुत सारे कॉमन सॉल्ट्स के बारे से लेके सो हम लोग सिंपली जो हम लोग घर में यूज करते हैं वॉशिंग सोडा, है ना, बेकिंग सोडा, जो जनरली ब्लीचिंग पाउडर, और उसके बाद हम लोग जो प्लास्टर ऑफ पेरिस, सो ये सब का प्रिपरेशन, जो मैन्युफैक्चर, यूजेज और हम लोग जो एप्लीकेशंस के बारे में सबका हम लोग पढ़ेंगे बच्चों। तो ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस लेक्चर को तो देखो ही, साथ साथ इसकी जितने भी सीरीज आएगी, जितने भी लेक्चर वन बाय वन करके तुम लोग इसको नोट्स बनाओगे बच्चों, ठीक है। तो जैसे कि हम लोग बात करते हैं एसिड बेसिस एंड सॉल्ट, तो बेसिकली अभी हम जो बात करेंगे कि एसिड और बेस का फोकस करेंगे, है ना। सो एसिड एंड बेस, है ना, तो एसिड एंड बेस का नाम से सुनने से पता चलता है जैसे कि एसिड, है ना, तो एसिड सुन के क्या समझ में आता है बच्चों, जैसे कि जैसे कि तुम कुछ खट्टा चीज खा लेते हो, है ना, कुछ खट्टा चीज खा लेते हो तो कैसा लगता है, एकदम खट्टा हो जाता है, तो खट्टा, सो खट्टा का मतलब ही यहाँ पर एसिड है, sour in taste, sour in taste, और जो कि एक्चुअली लैटिन वर्ड एसिडस से आया हुआ, किससे आया हुआ, एसिड, उसका मीनिंग ही होता है कि खट्टा, सॉर इन टेस्ट होता है। तो जब भी हम लोग एसिड का बात करेंगे तो वो सिंपली एकदम दिमाग में सेट हो गया कि भाई खट्टा है, वो क्या है, खट्टा है। और यदि हम लोग बेस का बात करते हैं तो बिटर इन टेस्ट होता है, बिटर इन टेस्ट होता है। तो जैसा कि हम लोग सिंपली एसिड और बेस के बारे में समझेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट को, और डिटेल फिर जाएँगे हम लोग एसिड पे। सो एसिड एंड बेस, तो जनरली हम लोग जो डेली लाइफ में देखते हैं बच्चों, जो डेली लाइफ का बात करते हैं ना, तो डेली लाइफ में तुम देख सकते हो कि सिंपली तुम देख सकते हो कि एसिड है ना, तो जैसे मैंने बताया कि एसिड क्या है, सिंपली लैटिन वर्ड एसिडस से आया है, जिसका मीनिंग क्या होता है, देखो सिंपली देख सकते हैं एसिडस, है ना।
और सोरिन टेस्ट, ये तो ठीक है सोरिन टेस्ट होता है, लेकिन यदि हम लोग सिंपल बात करते हैं नॉर्मल टेस्ट जो करते हैं ना, तो जो ब्लू से रेड होता है लिटमस पेपर टेस्ट, तो वो सब हम लोग बाद में डिस्कशन करेंगे डियर स्टूडेंट, एकदम क्लियरली डिस्कशन करूंगा, वो अलग से लेक्चर होगा जो इंडिकेटर्स के बारे में, है ना। तो देख सकते हो कि यदि हम लोग नॉर्मल डेली लाइफ में बात करते हैं तो, तो हम लोग क्या क्या ऑब्जर्वेशन करते हैं। जैसे कि हम लोग बात करते हैं कि लेमन का, तो लेमन क्या होता है, देख सकते हो लेमन हम लोग जो होता है कि क्या होता है, खट्टा है, तो उसमें एसिड पाया जाता है। तो जो भी सेट्रस फूड होता है ना, जो खट्टा वाला फूड, जो खट्टा वाला फ्रूट्स होता है, उसमें हम लोग का जनरली जो होता है एसिड पाया जाता है। देख सकते हो पिक्चर मैंने दिखा रहा हूँ, उस पिक्चर में तुम लोग क्लियरली देख सकते हो। उसके बाद हम लोग देखते हैं कर्ड, जो जनरली हम लोग बात करते हैं दही जो खट्टा होता है उसमें भी हम लोग पाया जाता है, विनेगर होता है। तो ये सब देख सकते हैं कॉमन एग्जाम्पल जो हम लोग देख रहे हैं कि जो डेली लाइफ में यूज करते हैं, डेली लाइफ में यूज करते हैं, तो ये सब एसिड है। और नॉर्मली सेकंड वाला देख सकते हो बेस, जो बिटर एंड टेस्ट होता है। और यदि हम लोग लिटमस पेपर का बात करेंगे, litmus paper test, litmus paper, तो उसमें जस्ट अपोजिट होता है, जस्ट अपोजिट होता है, रेड को ब्लू कर देता है। और डेली लाइफ में हम लोग क्या देखते हैं, डेली लाइफ में जैसे हम लोग साबुन का बात करते हैं, मतलब सोप का बात करते हैं, बेकिंग सोडा का बात करते हैं जो हम लोग किचन में यूज करते हैं, जो हम लोग खाने में देते हैं, बेकिंग सोडा, ओके, और डिटर्जेंट पाउडर। तो ये सब देख रहे हो ना कि एसिड और बेस का जो हम लोग डेली लाइफ में यूज कर रहे हैं, जो कॉमन एग्जाम्पल होती है, वही हम लोग का सिंपल यहाँ पर एसिड एंड बेसेस जो हम लोग डेली लाइफ में यूज करते हैं वही सब है, ठीक ना। तो बच्चों, तो देखा कि हम लोगों ने सिंपली कि एसिड और बेस का जो हम लोग नॉर्मली लाइफ में यूज करते हैं डेली, जो डेली लाइफ में, सो एसिड एंड बेस। अब हम लोग समझते हैं कि एसिड का एक्चुअल में हम लोग एसिड के बारे में बात करते हैं। अभी हम लोग जो फोकस करेंगे, ये कंप्लीट जो क्लास होगी वह एसिड पे फोकस होगी, एसिड पे, उसके बाद मैं फिर बेस पे जाऊंगा। तो एसिड, तो जब एसिड का बात करते हैं ना, तो उसको हम लोग दो टाइप में बात करते हैं, दो टाइप में। एक होती है कि मिनरल एसिड और एक होती है क्या, ऑर्गेनिक एसिड। सो मिनरल का मतलब क्या है और ऑर्गेनिक का मतलब क्या है, तो देखो, देख सकते हो सिंपल इस पिक्चर में तुम लोग, इस स्लाइड्स में सिंपल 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 तुम लोग देख सकते हो कि ऑर्गेनिक एसिड क्या है और मिनरल एसिड क्या है, है ना। तो देखो मिनरल्स का मतलब क्या होता है, मिनरल का मतलब सिंपली जो हम लोग का अर्थ में, जो सिंपली हम लोग अर्थ में, जो हम लोग का अर्थ का बात कर सकते हैं, जैसे इनऑर्गेनिक एसिड, इनऑर्गेनिक एसिड का बात करते हैं, इनऑर्गेनिक एसिड। सो देख सकते हो कि इनऑर्गेनिक एसिड को हम लोग मिनरल एसिड कहते हैं। इनऑर्गेनिक एसिड को क्या कहते हैं, मिनरल एसिड कहते हैं। और जो कॉमन एग्जांपल इसमें क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, है ना, सल्फ्यूरिक एसिड है, hydrochloric acid, sulphuric acid, nitric acid. तो ये सब कॉमन एग्जाम्पल है। जो फर्स्ट टाइप मैंने बात किया क्या, जो मिनरल एसिड का बात किया मैंने, किसका बात किया, मिनरल एसिड का। सेकंड नंबर में देख सकते हो डियर स्टूडेंट, सेकंड नंबर में जो सेकंड नंबर है वो क्या है, ऑर्गेनिक एसिड।
जो दूसरा वाली क्या है, organic acid. So organic acid, so organic acid का मतलब क्या है? जो ऑर्गेनिक मतलब क्या समझते हो, प्लांट एंड एनिमल। सिंपली क्या है कि प्लांट और एनिमल से, जो देख सकते हो प्लांट और एनिमल, सेकंड नंबर प्लांट और एनिमल, जो हम लोग डेली लाइफ में उसको भी हम लोग बहुत सारा यूज करते हैं, जो प्लांट और एनिमल में जो पाया जाता है जनरली ऑर्गेनिक एसिड होता है, है ना। तो देख सकते हो कि मिनरल एसिड और ऑर्गेनिक एसिड का दोनों में क्या अंतर है। तो एसिड दो टाइप का हो गया, मिनरल का बात कर दी और ऑर्गेनिक का। सो ऑर्गेनिक के हम लोग जो डेली लाइफ में यूज करते हैं, जैसे कि बात करते हैं कि लेमन खट्टा चीज, तो उसमें क्या होता है, साइट्रिक एसिड होता है, है ना। जैसे हम लोग बात करते हैं कि टोमेटो, सो टोमेटो में कौन सा एसिड पाया जाता है, ऑक्सैलिक एसिड पाया जाता है। तो देखो एक मैंने पूरा चार्ट दे दिया कंप्लीट तुम लोगों को कि इस चीज़ में पूरा डिटेल है, कुछ मैंने जो डेली लाइफ में यूज करते हैं सो वो डिटेल मैंने यहाँ पर एक चार्ट में तुम लोगों को दे दिया हूँ कि कौन सा एसिड पाया जाता है। जैसे एसिटिक एसिड है फर्स्ट नंबर में, तो उसका क्या है, विनेगर पाया जाता है। लैक्टिक एसिड किसमें पाया जाता है, सॉर मिल्क में पाया जाता है। मैलिक एसिड किसमें पाया जाता है, एप्पल में पाया जाता है। उसी प्रकार जैसे सेट्रिक एसिड का बात करते हैं तो सेट्रस फ्रूट, ऑरेंज हो, लेमन हो, सब में पाया जाता है। टर्टरिक एसिड किसमें पाया जाता है, टैमारिंड में पाया जाता है, है ना। ऑक्सैलिक एसिड किसमें पाया जाता है, टोमेटो में पाया जाता है। और यूरिक एसिड किसमें पाया जाता है, नॉर्मली यूरिन में पाया जाता है। तो देख सकते हो इसमें सिंपली मैंने कुछ ऑर्गेनिक एसिड, ये जो है सारे ऑर्गेनिक एसिड, एसिड का एग्जांपल है जो हम लोग डेली लाइफ में बच्चों जनरली यूज करते हैं, डेली लाइफ में हम लोग इसको जनरली यूज करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हम लोगों का जो है कि सिंपल एसिड का क्लासिफिकेशन कर दिया मैंने, किसमें, मिनरल में और किसमें, ऑर्गेनिक एसिड में, ठीक है बच्चों। अब यदि हम लोग बात करते हैं बच्चों की एसिड के बारे में, जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एसिड, किसका बात करेंगे, कॉन्सेंट्रेशन। सो जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि भाई ये एसिड जो है ना कि डाइल्यूट हो गया है, है ना, और ये हम लोग बात करते हैं कि ये कॉन्सेंट्रेटेड एसिड है, तो दोनों का वर्ड का मीनिंग क्या है। तो हम लोग आते हैं कि इसमें टॉपिक पे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एसिड लिख सकते हैं, concentration, concentration, concentration of acid. तो जनरली हम लोग जो पानी मिलाते हैं, पानी वाटर, एसिड में जब पानी मिलाते हैं उस क्वांटिटी के आधार पर ही हम लोग बोलेंगे कि कॉन्सेंट्रेटेड है कि ये तुम्हारा डाइल्यूट है। तो जब भी हम लोग कॉन्सेंट्रेटेड का बात करते हैं, किसका बात करते हैं, कॉन्सेंट्रेटेड बोलते हैं ना कि ये कॉन्सेंट्रेटेड एसिड है, कॉन्सेंट्रेटेड एसिड। तो इसका मतलब समझ जाना होगा कि इसमें बहुत ही स्मॉल एक्सटेंट में वाटर को मिलाया गया, बहुत ही स्मॉल एक्सटेंट में। जब हम लोग स्मॉल एक्सटेंट का बात करते हैं, किसका बात करते हैं, स्मॉल एक्सटेंट का, मतलब बहुत ही स्मॉल एक्सटेंट ऑफ यहाँ पर हम लोग का वाटर को जो मिलाते हैं स्मॉल एक्सटेंट में, A small extent of water, है ना, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? कॉन्सेंट्रेटेड एसिड। क्या कहेंगे उसको हम लोग? कॉन्सेंट्रेटेड एसिड। वही यदि हम लोग बात करेंगे कि डाइल्यूट एसिड, जो उसे वर्ड बोलते हैं ना हम लोग कि डाइल्यूट हो गया भाई। सो डाइल्यूट का एक्चुअल मीनिंग क्या हो गया? जब लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर हम लोग मिला देते हैं, क्या मिला देते हैं? Large amount of water, large amount of water. यदि हम लोग लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर का बात करते हैं तो वो क्या हो गया? वो हो गया डाइल्यूट एसिड। सिंपली उसको बोलते हैं हम लोग क्या? डाइल्यूट एसिड। तो देख सकते हो कॉन्सेंट्रेटेड, देखो छोटा-छोटा जो मीनिंग है वो समझना बहुत जरूरी है। अभी इस चैप्टर का स्टार्टिंग है और ये चैप्टर मैंने कह दिया स्टार्टिंग में कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। सो हम लोग देखो दो वर्ड को समझ गए कि कॉन्सेंट्रेटेड एसिड क्या होती है और डाइल्यूट एसिड क्या होता है। तो वर्ड से समझोगे कॉन्सेंट्रेटेड और डाइल्यूट, ठीक है। तो एक्चुअली क्या है कि नहीं, आज हम जो है कि डिस्कशन करेंगे सिंपल एसिड के बारे में ही डिस्कशन करेंगे, ठीक है। सो एसिड के बाद जब हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट को समझ गए, अब हम लोग आते हैं क्या, आर्हेनियस कॉन्सेप्ट। आर्हेनियस कॉन्सेप्ट को हम लोग समझते हैं। एसिड बेस का जो है हम लोग आर्हेनियस कॉन्सेप्ट को समझते हैं, ठीक है। अब आर्हेनियस साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग, आर्हेनियस ने जो बताया एसिड और बेस का, देखो अभी तक हम लोग सिंपल सिंपल लैंग्वेज में समझ चुके हैं कि भाई खट्टा होता है, है ना, बिटर इन टेस्ट होता है, तो ये सब हम लोग समझ गए हैं जो नॉर्मल लैंग्वेज का बात कर रहे हैं कि एसिड और बेस क्या होती है। लेकिन Arrhenius, according to Arrhenius concept what is acid and what is base, इसको हम लोग अभी समझेंगे। So Arrhenius concept of acid and base के बारे में हम लोग अभी जो है समझने के लिए जा रहे हैं, ठीक है। तो देख सकते हो Arrhenius concept of acid and base. तो बच्चों आर्हेनियस कॉन्सेप्ट और एसिड और बेस को समझते हैं। सो आर्हेनियस, आर्हेनियस एक्चुअली क्या है, केमिस्ट है। उन्होंने एसिड और बेस का एक अलग थ्योरी के बारे में बताया। हम लोगों ने तो अभी तक बताया कि खट्टा होता है, बिटर होता है, उससे पता कर रहे थे। लेकिन आर्हेनियस ने एक कॉन्सेप्ट को बताया। उन्होंने क्या बताया कि यदि हम लोग एसिड को और बेस को वाटर में डिजॉल्व करते हैं, मतलब एक्वस, एक्वस मतलब समझते हैं ना, पानी जब मिलाते हैं तो वो जो होगी एसिड जो होगा वो होगा हाइड्रोजन आयन और प्लस हाइड्रोनियम आयन को रिलीज करेगी, मतलब H plus और H three O plus. So acid का कॉन्सेप्ट को समझते हैं according to Arrhenius theory of acid base and concept. So Arrhenius concept of acid, simply उन्होंने आर्हेनियस ने क्या कहा कि भाई एसिड किसको कहेंगे? कोई acids are substances which dissociates in aqueous solution to give hydrogen ion means H plus and hydronium ion H three O plus. Dissociate मतलब टूटेगा, जब हम लोग एसिड में पानी मिला देंगे तो उसमें H plus ion release होगा और हाइड्रोनियम आयन H three O plus, तो हम लोग समझेंगे क्या कि this is acid, इसको हम लोग समझेंगे एसिड। जैसे एग्जांपल एच सी एल, ये एच सी एल क्या है? Hydrochloric acid. ये एच सी एल क्या है हम लोगों का? Hydrochloric acid. So hydrochloric acid में यदि हम लोग ये सब पानी मिला देते हैं, सो हाइड्रोक्लोरिक एसिड में यदि हम लोग वाटर मिला दिए तो देख सकते हो ये जो H प्लस आयन, यहाँ से जो H प्लस टूटेगा, ये H प्लस ये वाटर के साथ मिलके क्या बनाएगा? एच थ्री ओ प्लस और ये सी एल माइनस, मतलब हाइड्रोनियम आयन। सो आर्हेनियस ने तो यही कॉन्सेप्ट को कहा कि यदि हम लोग पानी मिला देते हैं एसिड में, किसमें? एसिड में, तो H प्लस आयन रिलीज करेगी और hydronium ion H three O plus. Similarly हम लोग देख सकते हैं H N O three nitric acid, nitric acid. So nitric acid में भी यदि हम लोग वही पानी का कॉन्सेप्ट है, पानी जब मिलाते हैं तो डिसोसिएट करके ये यहाँ से H प्लस आयन निकलेगा और एच थ्री ओ प्लस, मतलब सिंपल देख सकते हैं कि हाइड्रोनियम आयन, सब में हाइड्रोनियम आयन। सो हाइड्रोनियम आयन यदि हम लोग का यदि गिव्स, गिव्स हाइड्रोनियम आयन यदि हम लोग वाटर डालते हैं तो हम लोग का क्या बोलेंगे कि एसिड है। सिंपली देख सकते हैं acetic acid C H three C O O H, ये हम लोग विनेगर भी इसको कहते हैं, acetic acid, acetic acid C H three C O H. इसमें भी यदि हम लोग वाटर को मिलाते हैं डिसोसिएट होता है, तो इसमें भी हम लोग देख सकते हैं simply H three O plus ion जो है यहाँ से रिलीज हो रही है। क्या हो रही है? यहाँ से H three O plus ion हम लोग का डिसोसिएट करके मिलेगा। सो हम लोग देख रहे हैं कि आर्हेनियस के अकॉर्डिंग सिंपली यदि हम लोग एसिड में वाटर मिला देते हैं तो डिसोसिएट होकर के H प्लस आयन या H three plus ion release करेगी। ठीक है, अब यहाँ पर यदि हम लोग बात करते हैं कि जो H प्लस आयन का कॉन्सेप्ट, मतलब आयोनाइजेशन का कॉन्सेप्ट, मतलब टूटने का कॉन्सेप्ट, मतलब कितना पानी, मतलब पानी जब डालते हैं तो डिसोसिएट होकर के जो आयंस में टूटेगा वो कंप्लीटली टूटेगा वो या कम टूटेगा, है ना। ये होता नहीं कि कंप्लीटली आयोनाइज्ड हो जाना भाई, एक होता है कि कम आयोनाइज होना, पार्शियली आयोनाइज्ड होना। सो उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग बात करेंगे कि एसिड जो है स्ट्रांग है कि तुम्हारा वीक है, स्ट्रांग है कि वीक है। सो हम लोग ये आर्हेनियस कॉन्सेप्ट के बाद आते हैं classifications of acid, simply classification of acid के बारे में बात करते हैं। तो इसको तुम लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो, classifications of acid, classification. So मैंने अभी भी बताया कि classification of acid, classification of acid के जब बात करते हैं तो यहां पर स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड दो बात करेंगे हम लोग। क्या बात करेंगे? स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड। सो जैसे नंबर वन में हम लोग बात कर लेते हैं कि स्ट्रॉन्ग एसिड, तो स्ट्रॉन्ग का मतलब क्या समझ में आ रहा है यहाँ पर? Strong acid. So strong acid का बात यदि हम लोग बात करेंगे तो स्ट्रॉन्ग का मतलब ही समझ में आना चाहिए कि जो क्या होगा कंप्लीटली आयोनाइज्ड, जो क्या होगा जो कंप्लीटली आयोनाइज्ड इन वाटर, उसको हम लोग क्या कहेंगे? Strong acid simply. सो ये क्या होगा? Strong acid completely ionised, कंप्लीटली आयोनाइज जो हो जाए, क्या हो जाए, कंप्लीटली आयोनाइज, जो पूरी तरह से वाटर हम लोग जो डालते हैं तो पूरी तरह से टूट जाए, है ना, सो वो होगा हम लोग का क्या, स्ट्रॉन्ग एसिड। सो एग्जांपल में हम लोग देख सकते हैं कि जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड का ही बात कर लेते हैं, यही example same to same, same to same H C L, H O three, ये सब हम लोग का क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड, सारे स्ट्रॉन्ग एसिड में आता है, क्योंकि ये सबको जब हम लोग वाटर डालते हैं तो कंप्लीटली इसमें एच प्लस और सी एल माइनस में टूट जाती है। तो यहाँ पर जो ये एग्जाम्पल का यदि हम लोग बात करते हैं, ये दोनों एग्जाम्पल, ये दोनों जो एग्जाम्पल है, ये एच सी एल और एच एन ओ थ्री, है ना, ये दोनों एग्जाम्पल जो हम लोग स्ट्रॉन्ग एसिड में आता है, ये किसी में आता है, स्ट्रॉन्ग एसिड में आ रहा है। ये क्या है कि हम लोगों का कंप्लीटली आयोनाइज हो जाता है, मतलब एच प्लस और सी एन माइनस ये डिसोसिएट होता है। सो कंप्लीटली यदि हम लोग पानी डालते हैं तो ये कंप्लीटली डिसोसिएट होकर के आयोनाइज, मतलब कंप्लीटली आयोनाइज होना, सिंपल वर्ड में बोल सकते हैं कि कंप्लीटली आयोनाइज होना। सल्फ्यूरिक एसिड में भी यही कॉन्सेप्ट है। सल्फ्यूरिक एसिड के यदि हम लोग यहाँ पर ये दो एग्जाम्पल तो हो गया स्ट्रॉन्ग एसिड के लिए, एक मैं थर्ड नंबर एग्जाम्पल बता देता हूँ सल्फ्यूरिक एसिड का। So H two S O four, this is what, sulphuric acid, याद रखना H two S O four क्या है हम लोग का, सल्फ्यूरिक एसिड। अब सल्फ्यूरिक एसिड में यदि हम लोग सिंपली इसमें क्या करेंगे, वही बात है कि एक्वस और प्लस वाटर, है ना, तो ये डिसोसिएट हो जाएगी और हाइड्रोनियम आयन क्या होगा, हाइड्रोनियम आयन हम लोग का यहाँ से फिर रिलीज होगा डिसोसिएट होकर के। और ये जो S O four two minus क्या होगा, S O four two minus का बात करेंगे, देख सकते हो S O four two minus. So ये होगा क्या हम लोगों का स्ट्रॉन्ग एसिड, इसको हम लोग क्या कहेंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड, मतलब जो कंप्लीटली आयोनाइज हो जाए वाटर के साथ में, वो हम लोगों का स्ट्रॉन्ग एसिड कहलाएगा। तो H C L hydrochloric acid देख सकते हो, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड और sulphuric acid. So these are the examples of simple strong acid का एग्जांपल हम लोग बोल सकते हैं, है ना। तो देख सकते स्ट्रॉन्ग एसिड, तो स्क्रीनशॉट ले लो, मैं इधर से तो इरेज कर रहा हूँ, मैं बताने जा रहा हूँ अभी वीक एसिड क्या है, है ना। स्ट्रॉन्ग के बाद हम लोग बात, देखो ये स्ट्रॉन्ग के एग्जाम्पल ये दोनों है, ठीक है। हम लोग बात कर रहे हैं अभी वीक एसिड के बारे में कि what is weak acid. Weak का मतलब बात से समझ में आ रहा है ना, यदि हम लोग स्ट्रॉन्ग को बोलते हैं कि कंप्लीटली आयोनाइज्ड हो रहा है, तो अब ये क्या होगा, कंप्लीटली जो आयोनाइज नहीं हो, जो कंप्लीटली तुम्हारा आयोनाइज्ड नहीं होगा वाटर के साथ में, उसी को हम लोग क्या कहेंगे, उसी को हम लोग कहेंगे वीक एसिड है, उसी को हम लोग क्या कहेंगे, वीक एसिड है। तो देखो उसको भी मैं अभी तुम लोगों को क्लियर कर दे रहा हूँ। So weak acid, the acid which ionise to only a very small extent, weak acid. दूसरा नंबर में weak acid. So weak acid के एग्जांपल क्या हो जाएगा, जो क्या होगा वीक एसिड के एग्जाम्पल, वीक एसिड का सिंपल मीनिंग क्या हो जाएगा, जो स्मॉल एक्सटेंट में हम लोग का डिसोसिएट होगा, कंप्लीटली आयोनाइज्ड नहीं होगा। जो सिंपल वेरी स्मॉल एक्सटेंट में तुम्हारा आयोनाइज, जिसको सिंपल बोल दो कि ionise To a very small extent, जो स्मॉल एक्सटेंट में ionise to a very small extent, उसको हम लोग क्या कहेंगे? वीक एसिड। उसको हम लोग क्या कहेंगे? वीक एसिड। तो वीक एसिड के एग्जाम्पल, तो ये, ये एग्जाम्पल तो है ही एक भी, ये इसको हम लोग मैं ऊपर लिख देता हूँ, देख सकते हो ये जो एग्जाम्पल है यही एग्जाम्पल हम लोग का वीक एसिड का, जो एसिटिक एसिड का बात करते हैं। C H three C O O H aqueous plus H two O liquid H three O plus aqueous plus C H three C O O minus aqueous. So ये जो एग्जाम्पल नीचे वाला example same to same example जो हम लोग बात किए, ये कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होता है, ये कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होता है। तो ये जो है हम लोगों का क्या है, वीक एसिड का बात करते हैं। ये क्या है हम लोग का वीक एसिड। और बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे कि हम लोग बात करेंगे carbonic acid, H two C O three, H two C O three carbonic acid, ये एसिटिक एसिड है, एसिटिक एसिड है ना। सो कार्बोनिक एसिड का बात कर लेते हैं, मतलब H two C O three carbonic. देखो ये सब नाम भी याद करते हुए जाओगे तुम लोग, ठीक है, क्योंकि अभी बहुत सारे बच्चे जो तुम लोग को पता नहीं कि कार्बोनिक एसिड कुछ नया नया चीज़ आ रहा है, है ना। अब इसमें फिर हम लोग क्या कर दिए, वाटर मिला दिए, है ना। तो देखो एक्चुअली क्या है ना कि कुछ कुछ जो नया नया, जैसे एसिटिक एसिड तुम लोग नहीं पढ़े होगे इससे पहले, तो उसको तुम लोग याद कर लो कि C H three C O H. ऐसे तो अभी तुम लोग कार्बोनेट्स कंपाउंड में सबका डिटेल बताने जान बताऊंगा तुम लोगों को। तो यहाँ पर भी एच थ्री ओ प्लस देख सकते हो, यहाँ पर भी क्या होगा, hydronium ion plus C O three two minus. So actually क्या है, यहाँ पर भी तो ब्रेक हो रही है, ब्रेक तो हो रही है, लेकिन क्या कहोगे इसको कि ये स्मॉल एक्सटेंट में हो रहा है, पूरी तरह से, पूरी तरह से ये जो है कंप्लीटली डिसोसिएट, कंप्लीटली आयोनाइज नहीं हो रही है। सो आयोनाइज के आधार पर हम लोग दो पार्ट में बांट दिए, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड। जब भी कोई पूछेगा स्ट्रॉन्ग एसिड का मतलब क्या है, तो यही बोलोगे जब एक्वस सॉल्यूशन में डालते हैं तो कंप्लीटली यदि आयोनाइज हो जाता है, पूरी तरह से जो आयोनाइज हो जाए, ज़्यादा मात्रा में आयोनाइज हो जाए, तो उसको हम लोग कहेंगे स्ट्रॉन्ग एसिड। और यदि हम लोग बात करेंगे कि वाटर डालने पर वह पूरी तरह से नहीं हो, पार्शियली हो या स्मॉल एक्सटेंट में हो, so that is called what, that is called weak acid. तो देखो बच्चों, हम लोगों ने सिंपल समझ गया कि स्ट्रॉन्ग एसिड क्या है और वीक एसिड क्या है। तो यदि कोई तुमको पूछे कि स्ट्रॉन्ग एसिड का नाम बताओ, सो स्ट्रॉन्ग एसिड में तुम बता सकते, सकते हो हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हम्म, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के बाद हम लोगों ने क्या बोला, सल्फ्यूरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड। तो ये सब क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड का बात करते हैं। और यदि तुमसे पूछे कि वीक एसिड बताओ बच्चों, वीक एसिड, तो बोलोगे sir acetic acid, sir carbonic acid. So exam, इस सब एग्जाम्पल हम लोग का कॉमन एग्जाम्पल है स्ट्रॉन्ग एसिड का और वीक एसिड का। तो ये सब कुछ कुछ जो है कि याद करते हुए जाओगे और नोट्स बनाते हुए यदि जाते हो तो हम लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगा। और क्या है कि आसानी से सारा नोट्स भी कंप्लीट होगा और सब चैप्टर बाय चैप्टर तुम लोग को ऐसे मैं पढ़ा ही रहा हूँ, ठीक है ना।
तो यहाँ पर बात आ गई कि हम लोगों ने समझ गया कि एसिड क्या है। एक्चुअली एसिड क्या है, बेस के बारे में हम लोग फिर डिटेल समझूंगा। तो मैंने आज का क्लास जो बताया तुम लोगों की एसिड का कॉन्सेप्ट के बारे में बताऊंगा। सो एसिड के बारे में मैंने बताया तुम लोग को सिंपल वे में कि एसिड क्या है, ठीक ना। कुछ एग्जांपल तुम लोगों को बताया गया कि एसिड के बारे में क्या है। आरहेनियस कॉन्सेप्ट में समझाया कि एसिड क्या है, जिसमें एच प्लस आयन और H three plus H three hydronium ion release करे एक्वस सॉल्यूशन में, सो होगा तुम्हारा एसिड। सो उसके अकॉर्डिंग हम लोग बता दिया कि स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड। अब बात आता है बच्चों की, जो हम लोग बात करते हैं ना कि जैसे hydrochloric acid, nitric acid, acetic acid, तो इसका यूजेस कहाँ है, इसका कुछ यूजेज हम लोग पढ़ लेते हैं अभी कि इसका यूज कहाँ पर हम लोगों का है, है ना, इसका यूजेस के बारे में। तो देख सकते हो इस स्लाइड्स में तुम लोगों को मैं थोड़ा यूज बता देता हूं। तो देख सकते हो हाइड्रो, देख सकते हो सिंपली हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है, है ना, वो हम लोगों का कहाँ यूज हो रहा है, क्लीनिंग मेटल आइटम्स, टेक्सटाइल में, प्रिंटिंग इंडस्ट्री में, है ना। सल्फ्यूरिक एसिड का यदि बात करते हैं तो कहाँ यूज हो रहा है, है ना, देख सकते हो manufacture of fertiliser, paints, dyes, drugs, plastic, मतलब डेली जो हम लोग देख सकते हैं, डेली जो हम लोग यूज करते हैं वही सब में है सारा चीज़। नाइट्रिक एसिड का बात करते हैं तो एक्सप्लोसिव जैसे टी एन टी, ट्राइनाइट्रोटोलिन बोलते हैं इसको, एक एक्सप्लोसिव होता है जो हम लोग इसमें यूज करते हैं, डाइज में होता है, प्लास्टिक में भी होती है। और एसिटिक एसिड का बात करते हैं तो एसिटिक एसिड तो हम लोग बहुत ही जनरल यूज होता है, विनेगर जो कुकिंग्स में हम लोग खाना बनाने में होता है, बहुत जनरली यूज किया जाता है, फास्ट फूड बनाने में एसिटिक एसिड का, है ना। और फूड प्रिजर्वेटिव मतलब जैसे अचार उचार जो पिकल्स हम लोग बात करते हैं ना, उसको यदि हम लोग को लंबे समय तक टिकाना है तो हम लोग वहाँ पर भी, या फिर उसको जो होता है ना प्रिजर्व, प्रिजर्वेटिव के फॉर्म में हम लोग यूज करते हैं, ठीक ना, उसको प्रिजर्वेटिव के फॉर्म्स में हम लोग यूज करते हैं। तो देख सकते हो ये सब कॉमन कुछ यूजेज है और जो जनरल मतलब बात कर सकते हैं, कॉमन एसिड्स का बात कर सकते हैं, तो यही हम लोग समझें कि ये हम लोग क्या है कि सिंपल एसिड का कुछ हम लोगों ने यूजेज समझ लिया, ठीक है। सो आज के क्लासेस में जो है कि मैंने स्टार्ट कर दिया इस एसिड बेस एंड सॉल्ट को, और ये जो चैप्टर है डियर स्टूडेंट बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी। वन बाय वन करके मैं तुम लोगों को एक एक चीज़ क्लियर कराऊंगा। सो मैंने अभी एसिड्स के बारे में बताया, अब एसिड्स का हम लोग फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज को समझेंगे कि एसिड का रिएक्शंस क्या होगा, फिर हम लोग बेसिस के बारे में समझेंगे, बेसिस का रिएक्शंस क्या होगा। सो वन बाय वन करके मैं एक एक टॉपिक को तुम लोग को ये क्लियर करा दूंगा। और जो है कि तुम लोग जो होगा थोड़ा सा अटेंटिव रहो, थोड़ा सा सिंसियर रहो, रेगुलर मेंटेन करके रखो, नोट्स प्रॉपर बनाओ, बस यही कहेंगे तुम लोग को, क्योंकि उसके बाद जो है कि पढ़ाई ऑटोमेटिक इंटरेस्ट लगेगी। तो ये हम लोग का सेकंड नंबर चैप्टर है जो chemistry chapter number two class tenth की, जो acid base and salt. Okay बच्चों, सो हम लोग आज यहीं तक क्लास को रखते हैं और आशा करते हैं कि आप लोग जो है इसको नोट्स बनाइएगा, अच्छे से मन से पढ़िएगा। So okay dear student, okay bye.